बिहार के स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव, उनको लेकर कहा जा रहा है कि जब डेंगू अपने चरम सीमा पर है, उसका प्रकोप इतना ज्यादा हो चुका है कि अगर शुक्रवार के दिन की बात की जाए तो 371 नए मरीज पाए गए पूरे राज्य में। तब तेजस्वी यादव स्वास्थ्य मंत्री इस राज्य के कहाँ हैं? इस वक्त पर वो जाकर अस्पतालों का हाल क्यों नहीं देख रहे हैं? अब यह सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि मुंगेर में वहां के डीएम साहब सरकारी अस्पताल में जाते हैं तो मरीज डीएम साहब को रोककर कह देता है कि न चादर है न मच्छरदानी है, और डीएम साहब के सामने किसी मरीज का यह सब कुछ कह देना स्वास्थ्य विभाग का जो पोल है वो खोल देता है। अब तेजस्वी यादव सरकारी अस्पतालों को लेकर जब सत्ता में आए, जब स्वास्थ्य मंत्री बने, तब का आपको याद होगा कि खूब बड़ा बड़ा डिंग हाँकते थे, कहते थे कि इतने डॉक्टर तो एब्सेंट रहते हैं, इनको निकाल देंगे, नया डॉक्टर लाएंगे जो हर वक्त ड्यूटी करे, नए नए भर्ती किया जाएगा। और सरकारी अस्पताल के लिए मिशन लेकर आए थे कि 3 महीना में 4 महीना में एकदम उसका हम कायाकल्प कर देंगे। लेकिन आज उसी सरकारी अस्पताल में भर्ती मरीज अपने स्वास्थ्य मंत्री को खोज रहा है। आगे इसी पर बातचीत करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। तेजस्वी यादव जब नए नए स्वास्थ्य मंत्री बने तो लगा कि वाकई में तेजस्वी जैसा स्वास्थ्य मंत्री और नेता बन पाना बड़ा मुश्किल है। कब तेजस्वी यादव आधी रात को किसी पीएमसीएच में दौरा करने चले जाएं पता नहीं चलता था, कब किसी अस्पताल में अचानक जाकर घुस जाएं पता नहीं चलता था। लेकिन धीरे धीरे तेजस्वी यादव को पता चल गया कि वो मीडिया का ध्यान आकर्षित करने के लिए अच्छा कदम है, लेकिन व्यवस्था सुधारने का कुवत शायद बिहार सरकार के पास नहीं है। अब उसका प्रमाण है कि मुंगेर के डीएम एक सदर अस्पताल में जाते हैं, वहां पर मरीज उनको रोक देता है, कहता है मरीज डीएम साहब से कि ना चादर दे रहे हैं ना मच्छरदानी दे रहे हैं। और आप सोचिए कि जब कोई डीएम जाता है किसी अस्पताल का दौरा करने तो पहले से ही वहां पर तमाम तैयारियां कर ली जाती हैं, सुनिश्चित किया जाता है कि कोई कमी ना हो, क्योंकि डीएम आएगा देख लेगा तो फिर हमको डांटेगा। लेकिन डीएम के दौरे पर भी ऐसी हालत, तो आप सोचिए कि बाकी समयों में कैसी हालत होगी। इस वक्त पर डेंगू के मरीजों का हालत यह है कि 3558 मरीज केवल और केवल सितंबर महीने में, जो सितंबर महीना अब तक खत्म नहीं हुआ, केवल इस महीने में बिहार के अंदर अब तक इतने मरीज पाए गए हैं। और अब डेंगू का प्रकोप लगातार बढ़ रहा है।
दूसरे राज्यों में जहां पर डेंगू का प्रकोप बढ़ रहा है, वहां पर स्वास्थ्य मंत्री जो है वो आपातकाल बैठक कर रहा है, इमरजेंसी मीटिंग कर रहा है अपने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ। वो अलग अलग अस्पतालों में जाकर दौरा कर रहा है, वो अलग अलग अस्पतालों में जाकर देख रहा है कि व्यवस्था कैसी है। और यहां पर बिहार के स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव अगर मीडिया के सामने आते भी हैं तो कहते क्या है कि इंडिया गठबंधन ये कर देगा, तो इनका इंडिया गठबंधन जो है वो नरेंद्र मोदी को कुर्सी से हटा देगा। और दिन और सुबह से लेकर शाम तक केवल राजनीति पर बात होती है। फिलहाल बतौर स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव ने शुरुआत के एक महीना में, 2 महीना में जो काम किया वो काबिले तारीफ थी। एक उम्मीद जनता को लगा था कि वाकई में शायद अब दिन और दशा सरकारी अस्पतालों का सुधर जाए, लेकिन तेजस्वी यादव ने भी घुटना टेक लिया और शायद उन्होंने भी हार मान लिया कि हमारे चाहने से स्वास्थ्य विभाग तो सुधरने वाला नहीं है। और स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों का क्या हाल है, तो इसका प्रमाण है कि सरकार में शामिल कोई महिला विधायक अगर पीएमसीएच में जाती है तो वहां के जूनियर डॉक्टर्स उसके साथ बदतमीजी करते हैं और वो महिला विधायक जाकर सबके पास शिकायत करती है, लेकिन पता नहीं चलता कि उन डॉक्टरों पर क्या कार्रवाई होती है। फिलहाल हमने आपको पूरी खबर आप तक पहुंचा दी है। आपकी क्या इस पर प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।